अस्सलाम वालेकुम। PPSC जैसा कि आपको पता है पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, इसका एग्ज़ाम कैसे होता है, कब होता है और इसमें आपने कैसे तैयारी करनी है फार्मेसी बेस्ड जो Preparation है उसकी। अ, इसके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेरीज थी तो मैंने इसलिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। PPSC जो है इसका एग्ज़ाम होता है हंड्रेड मार्क्स का, उसमें से एटी नंबर जो होते हैं वो आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक होते हैं, यानी कि उसमें आपके फार्माकोलॉजी में, बायोफार्मास्यूटिक्स में से, फार्मास्यूटिक्स में से, like wise different other subjects जो हैं आपके फार्मेसी फील्ड के। उसके बाद जो ट्वेंटी नंबर हैं वो आएंगे आपकी English, Urdu, mathematics, current affair, Pakistan studies, इस्लामियात और इस तरह से किसी भी जनरल नॉलेज या इस तरह के रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जैसे कि आपका कोई इस्लामिक का क्वेश्चन आ गया, कोई पिलर्स ऑफ इस्लाम में से, इंग्लिश का कोई ईडियम आ गया, उर्दू का कोई मुहावरा आ गया, करंट अफेयर जो आप न्यूज़ पे सुन रहे हैं कोई क्वेश्चन आ गया। तो आपने तैयारी जब करनी है, आपने ये नहीं करना कि आपने ट्वेंटी नंबर की इसकी तैयारी के पीछे चले रहे हैं, आपने एटी परसेंट को सबसे पहले फोकस करना है जो फार्मेसी की है। यानी कि आपने स्टार्ट करना है सबसे पहले बेसिक Subjects ऑफ फार्मेसी। किसी भी फार्मा बेस्ड एग्ज़ाम के लिए अगर पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर है तो आपने अपनी पहले बेस स्ट्रॉन्ग करनी है। उसके लिए आप स्टार्ट करेंगे सबसे पहले फार्मास्यूटिक्स से। फार्मास्यूटिक्स की रेफरेंस बुक और सिलेबस के मुताबिक आप स्टार्ट कर लें। और अगर आप चाह रहे हैं कि आप एक थॉरो अच्छी तैयारी कर लें और उसमें कॉन्सेप्ट आपको मिले तो आप C P R comprehensive pharmacy review की बुक है, चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट करें और उसके बाद आप वन टू थ्री इस तरह से चैप्टर आगे लेके चलें और line to line, word to word आपने CPR को पढ़ना है। जब आप CPR स्टार्ट करेंगे फार्मास्यूटिक्स की Preparation के लिए तो आपको शुरू में थोड़ा सा मुश्किल लगेगा क्योंकि उसमें काफ़ी छोटा छोटा लिखा हुआ है और आपको लगेगा जैसे कि काफ़ी मुश्किल है, लेकिन जैसे जैसे आप प्रोग्रेस करेंगे तो आपको उसमें इंटरेस्ट पैदा होगा और आप अ, अगर डेली तीन या चार पेजेस कर रहे थे, आप लोग पाँच पेजेस पे आएंगे, फिर टेन पेजेस पर, फिर ट्वेंटी पेजेस। अगर आप ट्वेंटी पेजेस डेली कर रहे हैं तो आप पाँच दिन के अंदर हंड्रेड पेजेस कंप्लीट कर लेंगे और अगर दस दिन हो जाएंगे तो आपके दो सौ पेजेस हो जाएंगे। इस तरह से आप एक महीने के अंदर सिक्स हंड्रेड पेजेस CPR के कंप्लीट कर लेंगे और उससे आपकी फार्मास्यूटिक्स और बायोफार्मास्यूटिक्स की काफ़ी ज़्यादा तैयारी हो जाएगी। और एक वक्त जब आप बिल्कुल panic कर रहे थे कि आप कैसे स्टार्ट करेंगे, ज़ीरो पे थे और एक महीने बाद आप CPR थॉरली पढ़ चुके होंगे काफ़ी ज़्यादा पोर्शन में। इसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट है जो आपने फोकस करना है किसी भी pharma based exam in Pakistan and out of Pakistan, वह है फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी आपने स्टार्ट करनी है अपनी किसी भी उस बुक से जहाँ से आपने फार्माकोलॉजी पहले पढ़ी है और आपने बेसिक को इग्नोर नहीं करना। ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो ये गलती करते हैं कि स्टार्ट में जो चैप्टर हैं, चैप्टर नंबर वन हो गया, टू हो गया, उसको इग्नोर करते हैं कि ये ईजी है, हम ये बाद में कर लेंगे, और हम मूव कर जाते हैं ड्रग्स पे और कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर्स के ऊपर। तो आपने बेस को स्ट्रॉन्ग रखना है ताकि आपको पता हो कि एक एगोनिस्ट क्या है, एंटेगोनिस्ट क्या है, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म क्या है, कौन सी ड्रग किसकी एगोनिस्ट है, किसकी एंटेगोनिस्ट है, कौन सा रिसेप्टर है, आइगेंड आयन गेटेड लाइगेंड चैनल है, या कौन सा channel, G protein coupled receptors कौन से, मतलब इस तरह की चीज़ें बहुत बेसिक में होती हैं, लेकिन आप इग्नोर कर देते हैं ये समझ के कि ये बेसिक है, ये बाद में कर लेंगे और टाइम नहीं बचता। अगर आपने इसको स्ट्रॉन्ग कर लिया है तो आगे जाके आपको फ़ायदा होगा फर्दर चैप्टर्स के अंदर। जब आपकी ये बेस स्ट्रॉन्ग बन जाएगी कि आपने सी पी आर और फार्माकोलॉजी को साइड बाय साइड लेके चलेंगे और कुछ दिन लगा के, फॉर एग्जांपल एक महीना आपने काफ़ी ज़्यादा इसको कवर कर लेंगे, तो इस स्ट्रॉन्ग बेस की बेस के ऊपर आप फर्दर जो टॉपिक्स और चैप्टर्स हैं उसको कंटिन्यू करेंगे डिफरेंट Subjects के। यानी आप अभी जा रहे हैं, आपका ग्रेडियंट ये होगा कि आप मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट से मूव करें mediocre and the least important subjects की तरफ। मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मास्यूटिक्स कवर हो गया, फार्माकोलॉजी कवर हो गया, एंड then आपने स्टार्ट कर दिया बायोफार्मास्यूटिक्स, कुछ पोर्शन जहाँ से आपने पढ़ा हुआ है और कुछ आपका ऑलरेडी सी पी आर में कवर हो, हो गया। उसके बाद आपने clinical pharmacy, hospital pharmacy, instrumentation, उसके बाद आपकी कम्युनिटी फार्मेसी, उसके अलावा इंडस्ट्रियल कुछ बेसिक्स हैं फार्माकोग्नोजी की, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा फर्दर, और उसकी कुछ वीडियोस भी अपलोड कर दूंगा जो आपने मस्ट करनी है फार्माकोग्नोजी की, ठीक है। वो दो दिन के अंदर आपने वो दो तीन दिन के अंदर वो करनी है। उसके बाद आपको कुछ मैं ड्राइव अपनी शेयर कर दूंगा, कुछ लोगों के साथ ऑलरेडी कर दी हुई, जहाँ से आपने दो या तीन दिन के अंदर एक एक आप सब्जेक्ट को कवर कर सकते हैं। तो आपने सबसे पहला टारगेट अपना ये रखना है कि बेस को स्ट्रॉन्ग करना है और उसके बाद आपने सब्जेक्ट बाकी लेकर चल रहे हैं। अब PPSC का एग्ज़ाम जो होता है वो किस सब्जेक्ट में से ज़्यादा आएगा ये कह नहीं सकते। हर बार एग्ज़ाम जो होती है उसकी हवा चेंज होती है, आपको नहीं पता कौन सा आएगा। तो ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो PPSC पास इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि सबसे पहले वो panic करते हैं और तैयारी स्टार्ट नहीं कर पाते, स्टेमिना उनका बिल्ड नहीं होता, वो तैयारी को स्टार्ट नहीं कर पाते, और उसके बाद कुछ लोग जो स्टार्ट कर लेते हैं वो उसको कंटिन्यू नहीं कर पाते और बीच में छोड़ देते हैं। तो आपने बाकी लोगों की समझ लें इसी कमज़ोरी को अपनी strength बनाना है कि आपने तैयारी को स्टार्ट भी करना है और आपने उसको कंटिन्यू भी करना है। और जब आप इसको लेके चलेंगे तो आपका सिलेबस, अगर मैं बोलूँ तो ह्यूमनली पॉसिबल नहीं कि आप पाँच साल के सिलेबस को कवर कर सकें किसी भी पेपर की या एग्ज़ाम की तैयारी के लिए, लेकिन आप मैक्सिमम कवर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक बंदा जिसने तैयारी स्टार्ट नहीं की की तो हाफ हार्टेडली उसने छोड़ दी बीच में, उसके मुकाबले में आप तैयारी करते रहे, चलते रहे और आपने forty percent, fifty percent, sixty, seventy percent syllabus cover किया।
तो आपकी तैयारी उससे बेहतर होगी और आप एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक एग्ज़ाम के अंदर स्कोर नहीं कर पाते अच्छा तो आप, आपके पास दो ऑप्शन होंगे, या तो गिव अप कर जाएंगे या आप फर्दर तैयारी करते रहेंगे और नेक्स्ट एग्ज़ाम में अपीयर होंगे। अगर नेक्स्ट एग्ज़ाम में अपीयर होंगे तैयारी करके तो आप डबल तैयारी के साथ जाएंगे। इसका मतलब ये है कि आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। उसके बाद अगर उसमें भी नहीं होता, अल्लाह ना करे, तो आप तीसरी अटैम्प्ट में जाएंगे, ठीक है, क्योंकि तीन अटैम्प्ट्स होती हैं PPSC की। तो आप उसमें जब ट्रिपल तैयारी के साथ जाएंगे तो आपकी चांसेस मैक्सिमम होंगे, क्योंकि आप compete करेंगे प्रोविंशियल लेवल पे, पूरे पंजाब के लेवल पे, डिफरेंट यूनिवर्सिटी से, डिफरेंट ऐसे लोगों से जिन्होंने एम फिल कर लिया हुआ है, कुछ पी एच डी स्कॉलर्स होंगे, कुछ होंगे जिन्होंने मल्टीपल टेस्ट पहले दे चुके हुए हैं। तो आपने बिल्कुल panic नहीं करना, आपकी strength सिर्फ यही होगी कि आप डटे रहेंगे और आप तैयारी करते रहेंगे। अब आ जाती हैं पेपर पैटर्न के ऊपर। हंड्रेड मार्क्स का यानी हंड्रेड एम सी क्यूज़ होते हैं। नेगेटिव मार्किंग होती है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नंबर्स की। इसका मतलब ये है कि अगर आप एक एम सी क्यू को गलत करते हैं तो आपका one point two five number deduct हो जाता है टोटल। और इसलिए आप पे डिपेंड करता है आपने इसको किस तरह से लेकर चलना है। हंड्रेड नंबर में से एटी नंबर जो होते हैं आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक होते हैं और ट्वेंटी नंबर जो होते हैं आपके आ, बाकी सब्जेक्ट के अलावा होते हैं। आपने फोकस एटी सब नंबर को करना है सब्जेक्ट स्पेसिफिक, ट्वेंटी जो होगा वो आप इजीली स्कोर कर सकते हैं, पंद्रह अठारह नंबर उसमें से आप ले सकते हैं बगैर पढ़े भी। आ, उसके बाद जब आपका ये आपको पे, पेपर का पैटर्न पता चल गया, उसके बाद आपने कोशिश ये करनी है कि जब आप पेपर अटैम्प्ट करेंगे, आप बैठे हुए हैं तो आप प्रैक्टिस करके जाएंगे Past Papers की। Past Paper की ड्राइव मैंने गूगल ड्राइव अपने इसमें शेयर किए हुए हैं, डिफरेंट एन टी एस के, ओ टी एस के, PPSC के, एफ पी एस सी के, ड्रग इंस्पेक्टर के, आ, कुछ पाकिस्तान के डिफरेंट प्रोविंसेस के पेपर्स और उसके अलावा पाकिस्तान के बाहर के एग्ज़ाम पेपर्स भी मैंने शेयर किए हुए हैं। आपने प्रैक्टिस करके जानी है, मतलब आप वीकली फॉर एग्ज़ाम्पल आपने फार्माकोलॉजी फार्मास्यूटिक्स जब कर ली तो आप उसके बाद वीकली Past Paper स्टार्ट करें और हर एक सब्जेक्ट के बाद फोरेंसिक फार्मेसी को पकड़ लें और उसका भी एक एक्ट पढ़ लें, फिर एक सब्जेक्ट करें, फिर उसका एक रूल पढ़ लें। फॉर एग्जांपल फोरेंसिक पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पाकिस्तान के किसी भी टेस्ट के लिए आपने ये आपको लॉज एंड रूल्स आने चाहिए, आपका ड्रग एक्ट 1976 आपको आना चाहिए, फार्मेसी एक्ट 1967 आपको आना चाहिए, आपके ड्रग रूल 2007 आपको आने चाहिए। एंड लाइक वाइज अदर आप पढ़ लें तो बेहतर, ड्रैप एक्ट हो गया और इस तरह से डिफरेंट रूल्स जो मैंने अपनी ड्राइव में शेयर किए हुए हैं। अच्छा, ये जब आपने चीज़ें कर ली तो आपने आ, आ, उसके अकॉर्डिंगली पेपर को अटैम्प्ट करना है। आ, पहले गो के अंदर आपने सारे वो एम सी क्यूज़ करने हैं जो आपको बहुत अच्छी तरह आते हैं। फॉर एग्जांपल आपको बीस एम सी क्यूज़ आते हैं और बाकी नहीं आते, ठीक है। नेक्स्ट गो के अंदर आपने वो वाले करने हैं जो आपको थोड़ा थोड़ा आते हैं, ठीक है, और कुछ आपको उसमें से है कि आप नहीं आते, लेकिन आप आपको ज़ाहिर बात आप अपना माइंड अप्लाई करेंगे, उसको फिर देखेंगे और फिर उसमें से टिक करेंगे। उसके बाद आपने थर्ड गो के अंदर करने हैं जो आपको थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी है, लेकिन आप उसमें से करने तो हैं। और उसके बाद आपके पास बच जाएंगे एंड पे जो आपको शायद कुछ ना आते हों। फिर आपने अपना माइंड अप्लाई करना है कि क्या मेरा जो पेपर जो मैंने पिछले मार्क किए हैं आंसर्स, मुझे इतना कॉन्फिडेंस है कि अगर उसमें से कुछ गलत भी होते हैं कुछ, तो मैं यहाँ पे इनको गलत करके वो मार्जिन बरकरार रख सकता हूँ। तो आपने ये डिसाइड करना है और आपने फिर वो अटैम्प्ट करने हैं। नेगेटिव मार्क मैं फिर बता दूँ ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नंबर की होती है और आपके फोर्टी नंबर जो होते हैं वो पासिंग होते हैं पीपीएससी के पेपर में। पीपीएससी एग्ज़ाम कब आता है? पीपीएससी एग्ज़ाम का नहीं पता कि कब आता है। जब डिपार्टमेंट को ज़रूरत होती है तो वो एडहॉक पे फार्मासिस्ट को हायर कर सकते हैं। पीपीएससी जो होता है वो परमानेंट और रेगुलर कैंडिडेट के लिए होता है। जब पीपीएससी एग्ज़ाम कंडक्ट होता है तो उसके बाद ये एडहॉक या कॉन्ट्रैक्टीज़ को रिप्लेस कर सकते हैं। अगर एडहॉक को तो वैसे रिप्लेस कर सकते हैं और कॉन्ट्रैक्टीज़ को after their the termination of their contract replace कर सकते हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है कि आपने गिव अप नहीं करना, आपने ये नहीं सोचना कि मैंने ये सीट लेनी लेनी है तकरीबन एक साल के अंदर, अगर ना मिली तो गिव अप कर जाना है। आपने ये सोचना है कि मेरा एम यह है कि for the next five years मैंने एक सीट लेनी लेनी है। उसके लिए आपको तीन बार पेपर देने पड़े एक डिपार्टमेंट में, छः बार पेपर देने पड़े दो डिपार्टमेंट में, आपने देनी देनी है। और ये जो ये जो एक थ्रेशोल्ड है, एक एक फियर फैक्टर है कि पेपर में उसी में अपीयर हूँ जिसमें आप पास हो, वो नहीं देखना। आपने हर एक फेलियर जो पेपर आप फेल करोगे वो उस एग्ज़ाम की तैयारी है जो कि आपने पास कर जाना है एक दिन। तो आपने हर पेपर देना है। आप सिक्सटीन ग्रेड का पेपर दो, उसमें जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस होते हैं, फिफ्टीन ग्रेड का, फोर्टीन ग्रेड का जो भी आता है आप उस उसके पेपर दो। आप अपने आप को एग्जॉस्ट करो इन सारी चीज़ों से। उसके बाद फॉर एग्जांपल अभी तीन सीट्स आई थी लाइव स्टॉक की, ड्रग इंस्पेक्टर की, तो तीन चांसेस उसके अलग हैं। Primary secondary health care department में तीन चांसेस अलग होते हैं अगर ड्रग इंस्पेक्टर की सीट आती है। अगर फार्मासिस्ट के नाम से आती है सीट तो उसके तीन चांसेस अलग होते हैं। तो हर एक स्पेशलिटी की जो सीट्स होती हैं उसके चांसेस अलग होते हैं। अगर मैंने कोशिश की है कि आपको ये बता दूं कि आपने अपनी तैयारी स्टार्ट कैसे करनी है पीपीएससी के लिए और उसका पेपर पैटर्न कैसे और आपने अटैम्प्ट कैसे करना है। अगर फिर भी कोई चीज़ अनएड्रेस्ड रह जाती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ये शेयर करें ताकि मैसेज उनको कन्वे हो जाए। और अगर कोई चीज़ आपका सवाल है तो आप उसमें नीचे कर दें ताकि मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ वो आपकी क्वेरीज बेस्ड होंगी, ताकि वो आपसे मैं शेयर कर दूँगा आपके सारे सवालों के जवाब। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।